दोस्तों, इसकिन की अगर सबसे कॉमन कोई प्रॉब्लम है तो वो है पिंपल्स। अक्सर लोग पिंपल्स को ठीक करने के लिए अलग अलग तरह के लोशन्स, क्रीम्स और ट्रीटमेंट्स यूज़ करते हैं इस उम्मीद में के उनके पिंपल्स ओवरनाइट ठीक हो जाएंगे बट एंड में ऐसे लोगों को सिर्फ और सिर्फ निराशा ही हासिल लगती है क्योंकि इससे कुछ भी फाइदा उनको नहीं होता है एक्शुली दोस्तों, जादा तर लोग ये जानते ही नहीं है कि पिंपल्स सिर्फ एक एक्स्टरनल प्रॉब्लम नहीं है पिंपल्स एक ऐसी चीज है, एक ऐसी बीमारी है जिसका आपके इंटरनल सिस्टम से भी बहुत साथा रिलेशन होता है तो जब भी हम पिंपल्स को ट्रीट करते हैं तो हमें ना सिर्फ एक्स्टरनल एप्लिकेशन की चीज़े यूज़ करनी चाहिए बलकि इसके साथ-साथ कुछ ऐसी दवाईयों की भी जरुरत होती है जो कि आपके इंटरनल सिस्टम को क्लीन्स करे और आपके पिंपल्स को जड़ से ठीक करे तो आज की इस वीडियो में मैं इसी पर बात करने वाला हूँ जो हाँ मैं आपको बताऊँगा कुछ बहुत ही effective natural home remedies के बारे में जो कि आप इस्तमाल कर सकते हैं ना सिर्फ अपने पिंपल्स को ठीक करने के लिए बलकि पिंपल्स के recurrence को दूर करने के लिए क्योंकि पिंपल्स एक बार जब हो जाते हैं तो उनका recurrence के chances जो हैं वो बहुत जादा हो जाते हैं अगर आपको भी कभी पिंपल्स हुए हैं तो आपको पता होगा कि बार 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 ये problem आपके अंदर आती रहती है तो आज की इस वीडियो में बताई जाने वाली जितनी भी remedies और treatments में आपको बताने वाला हूँ दोस्तो ये आपको इन दोनों ही चीजों से चुटकार दिलाने में काफी जादा मदद करेंगी तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हेल्दी हमेशा सबसे पहले बात करते हैं इंटर्नल सिस्टम के बारे में कि आपको इंटर्नली ऐसा क्या करना है जिससे पिंपल्स की प्रब्लम आपकी दूर हो जाए और बार बार ये चीज आपके साथ ना हो देखे दोस्तों जो इंटर्नल सिस्टम है उसमें सबसे इंपोर्टेंट चीज जो आपके स्किन के लिए है वो है आपका स्टमक यानि आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है अगर वो अनहेल्दी है उसके अंदर टॉक्सिंस है या आपको डाइजेशन ठीक नहीं होता है हाजमा नहीं होता है या फिर आपको कॉंस्टिपेशन रहता है तो कुछ यह एक ऐसी चीज़े हैं जो कि डायरेक्ट इफेक्ट डालती हैं आपकी स्किन की क्वालिटी के उपर और पिंपल्स के उपर तो सबसे पहली चीज़ आपको यह करनी है कि अगर आपको कॉंस्टिपेशन रहता है जो कि एक बहुत कॉमन प्रॉबलम है जिन लोगो को पिंपल्स होते हैं उनके अंदर तो आपको कुछ ऐसे मेजर करने चाहिए जैसे आपके कॉंस्टिपेशन ना हो कॉंस्टिपेशन को दूर करने के लिए आपको ज्यादा से ज्यादा ग्रीन सालेट्स खाने चाहिए मीट वगर आपको नहीं लेने चाहिए तलीभुनी चीज़े आपको नहीं लेने चाहिए ज्यादा मिर्च मसाले आप आपको नहीं लेने चाहिए आप जो है इसको दूर करने के लिए कॉस्टिपेशन को दूर करने के लिए इस अब कोल की भूती ले सकते हैं दूद के साथ या मुनक्का आप ले सकते हैं उसका बीज निकालके दूद के साथ या फिर अंजीर आप खा सकते हैं इसके साथ जाधा ज्यादा फ्रेश फ्रूट्स आपको खाने चाहिए जूसेस भी आप ले सकते हैं बट अगर आप फ्रेश फ्रूट खाएंगे तो वो ज्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा इसके साथ अपनी बॉड़ी को क्लीन करना भी बहुत जरूरी है सिस्टम को क्लीन करना जरूरी ह उसके लिए आप कुछ ऐसे डीटॉक्स ड्रिंक्स हैं जो कि रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे कि मेथी का पानी है बहुत अच्छी चीज है आपकी सिस्टम को क्लीन करने के लिए कोकोनेट वाटर आप ले सकते हैं रोजाना एक या दो बार ये दोस्तों कुछ ऐसी ब लिए टॉक्सिंस होते हैं उनको फ्लश आउट करने में भी काफी ज़दा हेल्प करेगा तो अगर आपका सिस्टम क्लीन रहेगा आपकी बॉड़ी में टॉक्सिंस नहीं रहेंगे आपका खून साफ रहेगा डाइजेशन अच्छा रहेगा आपको नहीं होगा तो ये सारी चीज़े आपकी स्किन के ऊपर reflect करेंगी आपकी स्किन अच्छे से ग्लो करेगी हैल्दी स्किन रहेगी और pimples होने की चांसिज जह हैं वूं भी कम हो जाएगे और अगर में पाई जाने प्यूरिटीज जो होती हैं वो आपको पिंपल्स पैदा करने के लिए बहुत ज़्यादा responsible होती हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपका blood pure रहे, detox रहे और अच्छी तरह से healthy way में आपकी पूरी body के इंदर circulate करता रहे तो उसके लिए सबसे ज़्यादा important चीज है पानी आप जितना जादा पानी पेंगे उतना ही जादा आपकी kidneys अच्छे से काम करेंगी और आपके जो blood है उसको pure बनाती रहेंगी उसमें से toxins को flush out करती रहेंगी एक दिन में कम से कम 10 से 12 glass पानी आपको जरूर पीना चाहिए अगर आपको स्किन की कोई भी problem है तो इसके साथ आप एक और चीज है जो कि regularly इस्तवाल कर सकते हैं वो है green tea एक दिन में कम से कम 2 से 3 कप green tea आपको जरूर पीने चाहिए क्योंकि green tea के अंदर बहुत सारे ऐसे compounds होते हैं जो कि आपके skin health के लिए अच्छे होते हैं बहुत सारे antioxidants पाए जाते हैं green tea के अंदर जो कि आपके liver को भी strengthen करते हैं और अगर आपके liver के अंदर strength रहेगी वो अच्छे से काम करते रहेगा तो उसकी वज़य से भी हमारी body के अंदर पाए जाने वाले जो toxins होते हैं वो body से eliminate होते हैं और again ये सभी चीज़े मिलके हमारी skin health को improve करती हैं और especially pimples के case में हमें काफी ज़्यादा मदद मिलती है internal care के बाद अब बारी आती है external care की लेकिन इस बारे में further बात करने से पहले अगर आप इस channel पर नए हैं दोस्तों और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को subscribe जरू कर लीजेगा ताकि आने वाले टाइम में भी आपको हमारी सभी वीडियो देखने को मिलती रहे और अभी तक जो आपने वीडियो देखी है अगर पसंद आ रही है तो इसको like भी जरू कर दीजे और share भी जरू करिए अपने जानने पशानने वालों के साथ ताकि सभी लोग इससे फायदा उठा सकें तो चलिए बात करते हैं external gear की तो external gear की जब बात आती है तो सबसे पहली और सबसे important चीज जो आपको करनी होती है जितना जादा clean आप अपनी skin को रखेंगे उतना ही जादा आपके लिए अच्छा होगा और उतने ही जादा pimples होने के chances आपके अंदर वो कम हो जाएंगे जैसा कि आप जानते हैं कि जो pimples होते हैं वो अकसर oily skin वाले लोगों के अंदर जादा होते हैं क्योंकि oily skin के अंदर क्या होता है कि जब oil हमारी skin पर जमा हो जाता है एक उसकी layer बन जाती है तो जब भी हम किसी pollution वाले area में जाते हैं जब भी हम किसी धूल के contact में या धूए के contact में या ऐसी किसी भी चीज़ के contact में आते हैं तो यह सभी impurities गंदगियां जो हैं यह हमारे इस oil के उपर जम जाती है और जमने के बाद जो skin के pores होते हैं वो clog हो जाते हैं बंध हो जाते हैं और वहाँ पर नीचे infection होना शुरू हो जाता है starting में यह जो infection है यह हमें नजर आता है white heads की शकल में या black heads की शकल में और धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते यह infection अगर ठीक नहीं होता है तो एक pimple की शकल ले लिता है तो अगर हम अपनी skin को clean करते रहेंगे, timely और यह हमारे जो pores हैं यह fresh रहेंगे, खुले रहेंगे तो इसकी वजह से जो यह infection है वो होने की chances कम हो जाएंगे और ultimately हमें जो problem है pimples की वो नहीं होगी तो इसे clean करने के लिए आपको क्या करना है? Clean करने के लिए आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही बढ़िया home remedy, एक ऐसा formula जो कि आप अपने घर पे ही बना सकते हैं और एक बहुत effective चीज है यह आपके cleaning के लिए इस formula को बताने के लिए आपको चाहिए होंगे 100 gram fresh mint leaves यानि पुदीने की पत्य ले लिजए आप 100 gram और उनको एक लीटर पानी के अंदर डालके boil कर लिजए boil करने के बाद इस liquid को आप उतार लिजए आग से और उसको चान के रख लिजए चानने के बाद जब यह ठंडा हो जाए तो इसके अंदर आपको एक चमच मिलाना है camphor यानि के काफूर एक चमच काफूर डालके इसको आप अच्छे से घोल लिजए और एक जार के अंदर स्टोर करके अपने फ्रिज में रख दीजए इस लिक्विड से आपको रोजाना अपने स्किन के क्लीनिक करनी है एक कॉटन का स्वैब लीजए और इसको इस लिक्विड के अनर डिबोईए और अच्छे से अपने पूरी स्किन की सफाई कर लीजए यह जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया है यह ना सिर्फ आपकी जो स्किन के पोर्स है उनको ओपन अप करेगा बलकि आपकी जो ऑईली स्किन होती है उसमें से एक्सेस ऑईल को रिमूव करके उसको ज़्यादा फ्रेश पनाएगा आपकी जो स्किन है ज़्यादा फ्रेश इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको चाहिए चंदन का पौडर, दूसरी चीज जो आपको चाहिए वो है कैमफर, तीसरी चीज है मुलतानी मिट्टी और चौती चीज है रोज वाटर यानि के गुलाब जल आप क्या करेंगे, एक टेबल स्पून चंदन का पौडर ले लेंगे, एक कटोरी के अंदर, उसके अंदर आप मिलाएंगे एक टेबल स्पून मुलतानी मिट्टी और एक चौताई चंबच कैमफर, इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिये और उसके बाद इन तीन सूख जाए और आपकी स्किन जो है वो थोड़ी आपको लगे कि स्ट्रेच हो रही है तो फिर इस फेस पैक को आप वाश कर लीजे थंडे पानी की मुतद से गरम पानी से वाश नहीं करना है थंडे पानी से वाश करना है यह फेस पैक आपको रोजाना कम से कम एक टाइम या जादा से जादा दो टाइम इस्तेमाल करना है शायद दो टाइम मुश्किल हो तो एक टाइम भी करेंगे तो चलेगा एक टाइम सुखा में भी आप कर सकते हैं या रात में भी कर सकते हैं लेकिन एक चीज जिसका आपको खास ध्यान रखना है वो यह कि इस फेस पैक को लग जिससे आपका blood जो है वो pure हो तीसरी चीज के ये जो आपको externally cleaning करनी है और चौती चीज ये face pack ये चारो चीजे जो हैं दोस्तों ये मिलके आपको बहुत ही ज़ादा अच्छे effects देंगी in terms of cleaning, in terms of curing your pimples और ना सिर्फ curing बलकि इसके साथ recurrence है वो भी आपका इसकी वज़ा से कम हो जाएगा और बार-बार pimples होने की जो शिकायत आपकी है वो काफी हद तक दूर हो जाएगी इसके साथ साथ दोस्तों एक चीज और जिसका आपको ख्यास ध्यान रखना है वो ये कभी भी जब आपको pimples होते हैं तो आपको अपने pimples को touch नहीं करना चाहिए अकसर लोग ये गलती करते हैं कि बार-बार touch पता नहीं क्यों करते रहते हैं अपने pimples को या फिर कई बार हम लोग प्रिक भी कर देते हैं या दबा देते हैं, squeeze कर देते हैं इस उमीद में कि शायद ये ठीक हो जाएंगे लेकिन ये बहुत ही गलाच चीज है इसकी वज़ा से आपकी pimples के अंदर infection बढ़ सकता है पस बढ़ सकता है और सबसे important चीज जो है वो ये कि आपकी skin के उपर दाग हो सकते हैं black black निशान हो सकते हैं सकार बन सकता है जो कि एक बहुत बुरी चीज होगी और आपका skin जो है अगर pimples ठीक भी हो जाते हैं तो बहुत सदा बुरी लगेगी तो इसलिए अगर आपको pimples हैं तो उनको touch करने से बचिए उनको prick करने से बचिए और उनको दबाने से बचिए और ये चीजे इस्तमाल कीजे जो आज मैंने आपको बताई हैं और इसमें बताएं कि जो टिप्स हैं और जो फॉर्मूलाज हैं वो आप ज़रूर ट्राइ करेंगे इन फॉर्मूलाज को ट्राइ करने के पाद जो भी आपके एक्स्पिरियेंसेज होँ वो हमार साथ जरूर शेर करिएगा आप अपने एक्सपिरियेंसेज मेरे साथ इंस्टरग्राम पे भी शेर कर सकते हैं या फिर कॉमेंट सेक्शन में भी शेर कर सकते हैं अगर आपके कुछ थोट्स हैं या आप कुछ और जानना चाहते हैं या आपके पास कुछ ऐसी ट्रिक्स और ट्रिप्स हैं जिसकी मदद से आपने अपने पिंबल्स को ठीक किया है तो वो भी अपने फैलो वीवर्स के साथ जरूर शेर करिए हमें भी बहुत अच्छा लगेगा अगर आप अपने टिप्स और ट्रिक्स हमारे साथ शेर करेंगे और बाकी जो वीवर्स हैं उनको भी बहुत ज़्यादा उससे मिल सकता है तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ इस उम्मीद के साथ कि आप हमारे साथ इस सफर में इसी तरह बने रहेंगे और आने वाले समय में में भी हमारे वीडियो को देखते रहेंगे अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजे अगर लाइक नहीं किया है वीडियो को तो लाइक भी कर दीजे और हाँ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूजेगा क्योंकि अकसर लोग सब्सक्राइब तो कर लेते हैं लेकिन बेल आइकन प्रेस नहीं करते हैं तो उनको नोटिफिकिशन नहीं मिल पाता है और समय से वीडियो वो नहीं देख पाते हैं तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं से माप्स करता हूँ अपना बहुत ध्यान रखिये हसते रहिए मुस्कुराते रहिए रोज कु हैं सके हेल्दी हमेशा